Hello all and welcome to Recognition I A S. तो आप हम लोग ने देख रखा था आत्मनिर्भर भारत के बारे में, ऑलरेडी हम लोगों ने काफी वीडियोस देख रखी है। डे फाइव की भी फटाफट ब्रीफिंग आ चुकी है, फटाफट हम लोग इसको देख लेते हैं कि क्या कुछ हमारे डे फाइव में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला हुआ है। जैसा कि आप लोग फोटो में ही देख सकते हैं कि यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर जो बातें हुई हैं वो सर्विस सेक्टर के लिए हो रखी हैं, सर्विसेज के लिए, हमारी Education के लिए बात हो रखी है, साथ में हमारी बातें हो रखी हैं अपने Health के लिए, और Health के साथ साथ Companies के बारे में भी आप देख सकते हैं कि बेसिकली Companies के लिए बातें हो रखी हैं। तो ये बेसिकली वो पूरी की पूरी डिस्कशन है जो हमें इस वीडियो में करना है। इस हम लोग सेशन में देखेंगे इन सबके बारे में वन बाय वन करके कि क्या कुछ गवर्नमेंट ने किया है, कुछ इसके साथ में बेसिक्स बेसिक इकोनॉमिक्स के बारे में भी बात करेंगे और हम लोग अल्टीमेटली एक ओवरऑल रिव्यू लेंगे कि क्या कुछ किया गया हमारे गवर्नमेंट के द्वारा। स्टार्ट करें फटाफट अगर तो देखिए सबसे पहले Health रिलेटेड स्टेप्स के बारे में यहाँ पर बात की गई है। तो सबसे पहले अगर हम लोग Health रिलेटेड चीजों के बारे में अगर देखें क्या कुछ है हमारे पास, तो देखिए यहाँ पर पेन नहीं चल रही है तो कोई बात नहीं, चलिए। तो यहाँ पर देखिए Health रिलेटेड स्टेप्स के बारे में बात की गई है। सबसे पहले कोविड पेशेंट के बारे में है कि किस तरीके से क्या हो रही है। तो यहाँ पर देखिए कुछ सरकार ने अपने गाइडलाइंस दिए हुए हैं, बताया हुआ है कि किस तरीके से चीजें करनी है हमें। इसके अलावा देखिए फिर इसके बाद से इंश्योरेंस कवर बताया गया था जो कि ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस ही कर रखा था अपने पुराने वाले लेक्चर्स में, जहां पर हम लोगों ने देखा था कि इंश्योरेंस कवर प्रोवाइड किया जा रहा है हर एक Health वर्कर को, कितना, पचास लाख पर पर्सन का, और ये कवर किया गया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत। इसके अलावा देखिए कुछ e Sanjeevani tele consultation service भी प्रोवाइड की गई है। ई संजीवनी का मतलब यही है कि डॉक्टर एक जगह पे बैठे रहेंगे, उनको कंसल्टेशन के लिए वर्चुअल तरीके से कांटेक्ट करना होगा। जैसे मान लीजिए किसी गांव में है या कोई एक रिमोट लोकेशन में है, तो वहां पर बेसिकली कंप्यूटर के जरिए या फिर कह लीजिए इंटरनेट कनेक्शन के जरिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये कोशिश करेंगे एक दूसरे के साथ में लिंक करने की, और इस तरीके से टेली कंसल्टेशन किया जाएगा। इसके अलावा देखिए आई जी ओ टी प्लेटफॉर्म के बारे में है। This is basically एक वेबसाइट ओपन की गई है, दिशा पोर्टल ओपन किया गया है, जहां पर आप चीजों के बारे में पढ़ सकते हैं। जैसे अगर मैं आपको एक आइडिया दूं कि किस तरीके से ये दिखता है, तो देखिए ये है बेसिकली वो जीओटी पोर्टल। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा सिस्टम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग कोर्सेज के बारे में है। यहाँ पर जैसे Health वगैरह का हो गया, मीडियम आप अलग अलग चूज कर सकते हैं, लैंग्वेज अलग अलग चूज कर सकते हैं, यहाँ पर डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं। फिर आप देख सकते हैं किसके किसके लिए, डॉक्टर के लिए, नर्सेस के लिए, वॉलंटियर के लिए, hygiene worker, police, civil defence, A N M और बहुत सारे, मतलब कि number of courses are there, number of persons are there. मतलब इनफैक्ट यहाँ पर आप कह सकते हैं हर एक बंदा यहाँ पर कवर हो गया है, चाहे वो वॉलंटियर के फॉर्मेट में हो रहा हो या फिर वर्कर के फॉर्मेट में हो रहा हो। यहाँ पर मान लीजिए कोई कोर्स अगर आपको देखना है तो मान लेते हैं डॉक्टर के लिए हम लोग कोर्स देखना चाहते हैं, तो दोस्त या यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो खैर यहाँ पर आपके कोर्सेज आ जाएंगे फटाफट की क्या कोर्सेज हैं। तो इस तरीके से हम लोग चीजें, मतलब ये आई जी ओ टी पोर्टल वगैरह ओपन किया गया है। क्वेश्चन ये होता है कि ये आई जी ओ टी पोर्टल किस मिनिस्ट्री ने किया है, तो देखिए ministry of personnel and pension ने किया हुआ है। मतलब कि यहाँ पर कह लीजिए डिपार्टमेंट ऑफ डी ओ पी टी ने ये पूरे का पूरा स्कीम को इंप्लीमेंट किया हुआ है।
तो डी ओ पी टी का बेसिकली स्कीम है। इसके अलावा आरोग्य सेतु, ये तो आपको पता ही है क्या चीज है, इसके बारे में ऑलरेडी काफी डिस्कशन गवर्नमेंट ने कर भी दी है और काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल भी हो गया था। प्रोटेक्शन टू Health वर्कर के बारे में बात करें तो यहाँ पर देखिए एपिडेमिक डिसीज एक्ट वगैरह पास कर दिया गया है, जिसके थ्रू ये बात कर लिया गया है कि यहाँ पर आ, कुछ अगर स्टॉकिंग वगैरह या होल्डिंग वगैरह के बारे में अगर कोई चीज देखी जाएगी तो उनको एडिक्वेट पनिशमेंट दी जा रही होगी। बाकी देखिए पी पी ई किट वगैरह तो बनाया गया ही है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है, तो सारी चीजें आपको कवर ही हो गई हैं। आगे बात करें, देखिए ये सारी चीजें कुछ कुछ दी गई हैं जो आप लोग देख लीजिएगा, कुछ खास है नहीं इसमें। आगे बढ़ते हैं। आगे अगर बात करें तो आगे देखिए reforming governance for ease of doing business के बारे में बेसिकली बात की गई है। तो यहाँ पर अब हम लोग बेसिकली कॉर्पोरेट एंटिटीज के बारे में बात करेंगे कि क्या कुछ है, कैसे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वगैरह में बढ़ावा देना है इनको। तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के बारे में ऑलरेडी आपको पता होगा कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये एक रिपोर्ट निकाली जाती है जिसमें अलग अलग तरीके से अलग अलग कंपोनेंट को लेकर के एक इंडेक्स निकाला जाता है, जिसमें कंपनीज को या फिर कह लीजिए कंट्री को एक बिजनेस प्रोन कंट्री के रूप में दिखाया जाता है कि है या नहीं है। तो इसी में बोला जा रहा है कि this is investor looking at the countries. जब भी इन्वेस्टर को इन्वेस्ट करना होता है तो वो उस कंट्री का ease of doing business ranking देख ले रहा होता है। जैसे अगर बात करें तो इंडिया दो हज़ार चौदह में एक सौ बयालीस रैंक पे था, जो कि इंप्रूव करके तिरसठ रैंक पे हो गया है, तो काफी अच्छी पोजीशन में हो गया, काफी अच्छे इन्वेस्टर्स वगैरह अट्रैक्ट हो सकते हैं। This include streamlining process such as granting of permit, clearance, certification and third party certification वगैरह, ये सब तरीके दिए जा रहे हैं। Government is working on a mission mode on the next phase of ease of doing reform. तो इसके लिए गवर्नमेंट बहुत सारी चीजें कर रही है, जैसे कमर्शियल डिस्प्यूट्स जितने भी हैं उनको फटाफट रिजॉल्व की जा रही है, रजिस्ट्रेशन ऑफ the property को ईजी कर दिया गया है, टैक्स रिजीम को भी सिंपल कर दिया गया है, सिंगल विंडो क्लियरेंस कर दिया गया है। तो कई सारी चीजें गवर्नमेंट ने कर ली हैं जिससे कि इनका जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है वो काफी इंप्रूव कर गया है। इसके अलावा जो होती है, जैसे इनको सबसे बड़ी दिक्कत होती है वो होती है कंपनी लॉ के अंडर में जो company national company law tribunal है। तो इस ट्रिब्यूनल में क्या होती है कि अगर मान लीजिए कोई भी मुद्दे होते हैं तो उसमें कंपनी को खींचा जा सकता है ट्रिब्यूनल में, यानी कंपनी के ऊपर जो भी आ, मतलब लॉ रिलेटेड इश्यूज होंगे उसको वहां पर चीजें क्लियर कर ली जाएंगी। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने कहा है कि देखिए कोविड के केस में there will be number of instances where the company company need support from the government with respect to some jurisdiction areas. जैसे कुछ कुछ इश्यूज होंगे जहां पर जो होती है गवर्नमेंट की जरूरत पड़ जाएगी कंपनी को, तो वहां पर गवर्नमेंट ने कहा है कि फर्स्ट फेज में decriminalisation of the company law किया जाएगा, जहां पर कुछ कुछ छोटे मोटे जो इश्यूज वगैरह हैं उनको हम हटाएंगे, फिलहाल के लिए डीक्रिमिनलाइज कर देंगे उसमें, ताकि कंपनी फ्री फ्लो में काम कर सके। इसके अलावा integrated web based incorporation forum ये स्थापित किया जाएगा, जहां पर सिस्टम जो होती है S P I C, basically इसका मतलब क्या है, simplified proforma for incorporating company electronically plus, ये इंट्रोड्यूस किया जाएगा टेन सर्विसेज के लिए जो अलग अलग मिनिस्ट्री के अलग अलग चीजों से रिलेटेड होगा, जैसे पैन हो गया या कह लीजिए कि कोई लाइसेंस रिलेटेड हो गया या डायरेक्टरी डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर हो गया। तो मतलब बहुत सारी चीजें होंगी जिनको इनकॉर्पोरेट करके एक वेब बेस्ड पोर्टल पे ही डाल दिया जाएगा। अगर कोई क्लियरेंस लेना होगा तो यहाँ से ये ले लेंगे, या कंपनी के किसी भी बंदे के साथ में या किसी भी इशू पे अगर डिस्कस करना होगा तो इसके थ्रू भी कर लिया जाएगा। तो ये सिंप्लीफाइड प्रोफार्मा बन जाएगी कंपनी की। इसके अलावा data bank of independent director ये अलग से लॉन्च कर दिया गया है। तो ये सब इतना कुछ खास है नहीं, तो इसको आगे बढ़ते हैं। बाकी इसके बाद देखेंगे आगे, तो यहाँ पर देखिए जो law related law law measures for ease of doing business क्या चीज है। यहाँ पर देखिए rationalisation of related party transactions वगैरह कर दिया गया है। टाइमली एक्शन लिया जा रहा होगा। जैसे मान लीजिए कि कोई भी दिक्कत आ गई है कंपनी लॉ के अंडर में, तो अगर वो छोटी मोटी दिक्कत होगी तो उसको फिलहाल के लिए डीक्रिमिनलाइज किया गया है। बाकी की चीजों के लिए फटाफट एक्शंस लिए जाएंगे। जैसे अगर कोई इश्यू हो गया है रिलेटेड विद the recovery, तो उसके लिए फटाफट जो होती है आई बी सी वगैरह लगा करके केसेस को रिजॉल्व करने की कोशिश की जाएगी ताकि कंपनी को ज्यादा दिक्कत ना आए, लॉन्ग टर्म के लिए दिक्कत ना आए। तो इसमें यही चीज कहा कही गई है कि timely action during COVID nineteen to reduce compliance burden under various provisions of Company Act two thousand thirteen as well as enable company product board meeting, E G M, A G M और right issues by leveraging the strength of digital India. मतलब यहाँ पर बोला गया है कि अगर आपको कोई मीटिंग करनी है, कॉन्फ्रेंसेस करने हैं, तो आप बेसिकली कॉन्फ्रेंस कॉल के जरिए, वर्चुअल मीडिया के थ्रू करिए, डिजिटल मीडिया के थ्रू करिए, आप जो है सोशल गैदरिंग का फॉलो करिए, सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करिए। इन आ, बाकी आई बी सी के बारे में बताया जा रहा है कि देखिए चौवालीस percent recovery has been achieved since inception of I B C. जब से आई बी सी लाया गया उससे रिकवरी काफी अच्छी हो गई है। एडमिटेड क्लेम ऑफ अमाउंट इतना वगैरह जो होता है सॉल्व कर दिया गया। तो बेसिकली आई बी सी के बारे में बताया जा रहा है कि कितना ज्यादा ये हमारे लिए लाभदायक रहा है। इसके बाद आ जाती है Education सेक्टर की बारी। Education में कहा गया है कि देखिए फिलहाल के लिए स्कूल, कॉलेज या जो भी इंस्टीट्यूशंस है उनको रन कर पाना is next to impossible because of the COVID. अब यहाँ पर क्या है, अगर इंस्टीट्यूशन ओपन कर दिए जाते हैं तो उससे सोशल डिस्टेंसिंग वाला जो हमारा प्रोविजन है वो नहीं हो पाएगा। इसलिए गवर्नमेंट ने कहा है कि फिलहाल के लिए वर्चुअल पढ़ाई करना ही एकमात्र ऑप्शन बचा हुआ है। वर्चुअल ऑप्शन के लिए हम लोगों ने नंबर ऑफ चीजें ओपन करके रखी हैं, जैसे एक स्वयं प्रभा हो गई जो कि डी टी एच चैनल है, जो बेसिकली जीसैट सैटेलाइट के थ्रू लॉन्च हो रहा होता है। इसके अलावा गवर्नमेंट ने बहुत सारे और भी कदम उठाए हैं, जैसे हर एक चैनल, मतलब एक एक क्लास के लिए एक एक चैनल डेडिकेट कर दिया है कि भाई आप उस चैनल को ओपन करके अपने हिसाब से पढ़ाई कर सकते हैं। तो Swayam Prabha D T H channel to support and reach those who do not have access to the internet. तो इस तरीके से इंटरनेट एक्सेस नहीं है तो आप डी टी एच के जरिए देख सकते हैं। Three channels for already Ahmedabad for school education और बाकी बारह चैनल भी बाद में ऐड कर दिए गए हैं। Provisions made for telecast of live interactive session on this channel with expert from home through Skype के जरिए ये काम किया जा रहा है। तो Skype से ये डायरेक्टली जुड़ जाएगा। Also tied up with private D T H operator, जैसे जो भी प्राइवेट डी टी एच है उनके साथ भी कोलैबोरेशन कर दिया गया है ताकि कोई भी स्टूडेंट वगैरह छूटे ना, पढ़ सके, इंटरनेट कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम ना आए। Coordination of state of India to share air time on the Swayam Prabha, चार घंटे का यह टाइम ले लिया गया है कि चलो ठीक है, यहाँ पर एजुकेशन रिलेटेड कंटेंट ही दिखाया जाएगा, बेसिकली जो पढ़ाया जाएगा वो दिखाया जाएगा। Diksha platform has sixty one crore hits from, तो बताया गया दीक्षा प्लेटफॉर्म जो ओपन किया गया सरकार के द्वारा उसमें कितना ज्यादा हिट्स है, मतलब कितनी ज्यादा अब वो ट्रैफिक्ड साइट बन गई है, कितना ज्यादा वहां पर लोग अब जा करके एड्रेस कर पा रहे हैं। दो सौ न्यू टेक्स्ट बुक वगैरह ये अभी फिलहाल के लिए ऐड कर दी गई है ई पाठशाला पे, जहां पर लोग देख करके डाउनलोड करके उस चीज को फिर पढ़ाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाती है हमारी गवर्नमेंट रिफॉर्म एंड इनेबलर्स के बारे में, इसको फटाफट देख लेते हैं क्या चीज है। तो यहाँ पर देखिए मनरेगा के बारे में बात किया गया है, जहां पर चालीस हज़ार करोड़ रुपए का अलोकेशन किया जा चुका है। इसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। This is the greatest scheme I would ever say कि बहुत बढ़िया चीज थी, बहुत बढ़िया काम करने के लिए फ्री में पैसा देने के बजाय उनसे कुछ काम करवा करके पैसा देना, ये काफी अच्छा एक कंसेप्ट है गवर्नमेंट का, जो कि हमारे कांग्रेस गवर्नमेंट के दौरान में आई हुई थी। Government will now allocate an additional forty thousand crore under MNREGA. फिर it will help generate nearly three hundred crore person days in total, address need for work from home work home, Uh, मतलब जो लोग भी माइग्रेंट लोग वापस आ गए हैं शहरों से या बड़े बड़ी जगहों से अगर आ गए हैं गांव में, तो उनको भी एडिशनल वर्क दिया जा रहा है। मतलब नियरली मनरेगा में चालीस टू पचास परसेंट की लार्जर कैपेसिटी की गई है, ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट देने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा बाकी it will boost the rural economy through high production, इसमें कोई डाउट नहीं है, तो आपको जान ही रहे हैं। बाकी Health वगैरह के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि it will increased investments in public health. यहाँ पर क्या चीज है कि पब्लिक एक्सपेंडिचर Health में बढ़ा दिया गया है, investment in grassroot health institutions. जैसे हम लोगों ने लास्ट क्लास में ही बात किया गया था कि अब गवर्नमेंट एक वायबिलिटी गैप फंडिंग कर रही है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के क्रिएशन के लिए, उसमें जो भी पैसा कम पड़ रहा होगा वो सरकार दे रही होगी अपनी तरफ से। इसके अलावा जो होती है कई और भी चीजें ओपन की गई है, जैसे इन्फेक्टिशियस डिसीजेज, हॉस्पिटल ब्लॉक्स, ये सारे डिस्ट्रिक्ट में ओपन किए जाएंगे। इसके अलावा strengthening of lab network and surveillance, integrated public health lab in all districts and block level lab and public health unit to manage pandemics. तो इस तरीके से ओपन किया जा रहा है लैब और सर्विलांस के लिए। देखिए हमारा जो सोशल सेक्टर है, मतलब जो हमारा Health सेक्टर है, ये काफी ज्यादा बैकवर्ड है। लेकिन यही अब देखिए किसी ने कोरोना तो सोचा नहीं था कि फटाफट आ जाएगा, हम लोग Health इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना शुरू कर देते हैं, तो हम बाकी सेक्टर्स पे ज्यादा ध्यान दे रहे थे, Health पे ध्यान दे रहे थे बट उतना ज्यादा नहीं दे रहे थे। लेकिन अब कंडीशन ऐसी आ गई है कि आपको Health पे ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है और government is doing the same thing, government is focusing the same attention here कि यहाँ पर ये करने की जरूरत है। इसके अलावा एक रिसर्च प्लेटफॉर्म भी बना दिया गया है, national institutional platform for one health by I C M R के द्वारा बनवा दिया गया है।
नेशनल डिजिटल Health मिशन के अंतर्गत जो होती है ब्लूप्रिंट वगैरह ये सब जो होता है वो बना दिया जा रहा है। मतलब बेसिकली कनेक्टिविटी की जा रही है हॉस्पिटल्स की। इसके अलावा टेक्नोलॉजी ड्रिवन Education अब दिया जा रहा है पोस्ट कोविड। बाद में पोस्ट कोविड जो होती है वो टेक्नोलॉजी ड्रिवन Education के बारे में ही डिस्कस किया जा रहा है। जैसे इनफैक्ट मैं एक छोटा सा इवेंट लेना चाहूंगा डीमोनेटाइजेशन का। डीमोनेटाइजेशन जब हुआ था उसमें डिजिटल ट्रांजेक्शन बहुत ज्यादा बढ़ गए। जो लोग भी छोटे मोटे मान लीजिए दुकानदार हैं या छोटे मोटे मान लीजिए बहुत ज्यादा डिजिटल अवेयरनेस नहीं थी जिनको, वो भी लोग उस समय फिर डिजिटल ट्रांजेक्शन करना शुरू कर दिए। And after this liquidation of the economy, मतलब डिजिटल जब ये डिलिमिटेशन का इफेक्ट खत्म भी होता है फिर भी लोग अब यू पी आई का यूज करना शुरू कर दिए, गूगल पे यूज करना शुरू कर दिए, फोन पे यूज करना शुरू कर दिए। मतलब लोग अब एक तरीके से डिजिटल हो गए हैं। सिमिलरली the same thing यहाँ पर भी चीजें की जा सकती हैं। Education को अब टेक्नोलॉजी ड्रिवन बनाया जा सकता है। जैसे यहाँ पर प्रधानमंत्री ई विद्या बना दी गई है। इनफैक्ट कहा गया है कि ये पोस्ट कोविड यही चलेगा। होगा क्या मतलब इसमें, a programme for multi mode access to digital online education to be launched immediately causing of, किस तरीके से करेंगे, ये रहेगी दीक्षा पोर्टल के through for school education in state U T. E content रहेगा, क्यू आर कोड रहेगी, वहां पर जाकर के फटाफट ये डाउनलोड कर सकते हैं one nation one digital platform के जरिए। जैसा कि हम लोगों ने अभी दीक्षा प्लेटफॉर्म को ओपन नहीं किया था, वहां पर हम लोगों ने देखा था क्यू आर कोड था। जैसे आपको फटाफट मैं फिर से दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखिए ये इंटर क्यू आर, तो यहाँ पर देखिए क्यू आर कोड आ जाएगा, उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं अपनी चीजें। तो यहाँ पर क्यू आर कोड बेसिस पे रहेगा इलेक्ट्रॉनिक कंटेंट और इस तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं। One earmarked T V channel per class from one to twelve, एक क्लास एक से क्लास ट्वेल्व तक के लिए एक टीवी चैनल रहेगा, उसी के थ्रू पढ़ाई हो रही होगी। इसके अलावा रेडियो हो गया, कम्युनिटी रेडियो, पॉडकास्ट, इन सबका यूज किया जाएगा। स्पेशल ई कंटेंट बनाया जाएगा जो भी विजुअली या हियरिंग इंपेयर्ड है, मतलब जिनको भी देखने और सुनने में दिक्कत होती है, फिजिकली डिसेबल्ड है, तो उनके लिए ई कंटेंट बनाया जाएगा। Top hundred universities will be permitted to automatically start online course by thirtieth May. तो तीस मई के बाद से ये फटाफट इस चीजें हो जाएंगी। अब देखिए इसमें क्या होता है कि जब भी ऑनलाइन पढ़ाई हो रही होती है तो इंटरैक्शन नहीं हो पाता है, और इंटरैक्शन ना हो पाने के कारण से एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट की जरूरत पड़ती है। इसके लिए गवर्नमेंट ने अगेन एक मनोदर्पण एक स्कीम लॉन्च कर दी है, जहां पर यह बोला गया है कि it will be an initiative for psycho psycho social support of student, teacher and families for mental health and emotional wellbeing to be launched immediately. तो इस तरीके से बेसिकली यहाँ पर साइकोलॉजिकल एक फील देने की कोशिश की जाएगी, एक तरीके से सपोर्ट दिया जाएगा ताकि कोई भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हमें आगे ना निकल के आए। इसके अलावा देखिए हम अब नए करिकुलम्स भी लेकर के आ रहे हैं, तो new national curriculum and pedagogical framework for school, early childhood and teacher will be launched, integrated with global and twenty first century skill requirement. तो हम लोग स्किल बेस्ड पे अब अपना Education सिस्टम सुधारेंगे। अगर अभी के बारे में बात करें तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आज का जो हमारा Education सिस्टम है, मतलब कि ट्वेल्थ तक लेवल तक की पढ़ाई करना, उसके बाद ग्रेजुएशन, ये किसने प्रपोज किया था? Who has propose the graduation plus three Three year graduation and twelve up to class twelve जो होती है बेसिक Education, ये किसने प्रपोज किया हुआ है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बतानी है। आगे अगर बात करें तो national foundational literacy and numeracy mission for ensuring that every child attains learning level and outcome in grade five. अब जैसे क्या होता है, कई बार क्लास फाइव में पढ़ रहा है लेकिन उसको जोड़ घटाना नहीं आ रहा है, पढ़ नहीं पा रहा है चीजें, तो ये सब चीजें इंश्योर की जाएंगी कि ये ऐसी दिक्कतें हमें न देखने को मिले। तो ये किया गया हमारे पूरे सिस्टम में। इसके अलावा देखिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को और बढ़िया तरीके से चलाने के लिए आई बी सी में कुछ चेंजेस वगैरह भी किए गए हैं, जैसे एम एस एम ई सेक्टर को बेसिकली हटाया जा रहा है इस आई बी सी के सेक्शन से। कैसे किया जाएगा, इसके लिए जो हमारा क्लेम अमाउंट पहले एक लाख का हुआ करता था उसको बढ़ा करके अभी एक करोड़ कर दिया गया। तो minimum threshold to initiate insolvency proceeding ये एक करोड़ कर दिया गया है ताकि एम एस एम ई के सेक्टर वाले लोग यहां से निकल जाएं। इसके अलावा अगर इन केस एम एस एम ई को लेकर के अगर कोई दिक्कत आती भी है तो स्पेशल इंसॉल्वेंसी प्रोसीजर्स ये ओपन किए जाएंगे। Suspension of suspension of fresh institution initiation of insolvency proceeding up to one year depending on the pandemic situation. तो इस तरीके से चीजें कर ली जाएंगी। Empowering central government to exclude COVID nineteen related debt from the definition of default. अब जैसे मान लीजिए आई बी सी के रिलेटेड बहुत सारे केसेस होंगे, उस उन केसेस में भी कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स होंगे जो डेप्ट रिलेटेड होंगे, लेकिन ये डेप्ट रिलेटेड बंदा वो खुद चाहता तो था नहीं, कोई भी डिफॉल्ट करना चाहता तो था नहीं, लेकिन कोविड नाइनटीन के केस के कारण से ही सोशल प्रॉब्लम, सोशल डिस्टेंसिंग के प्रॉब्लम के कारण से हो सकता है कि उसको डेप्ट की कुछ इश्यूज आ जाए। इस वजह से इसको अभी फिलहाल के लिए हटा दिया गया है डिफॉल्ट के कैटेगरी से। इसके अलावा कुछ और भी चीजें की गई हैं, कंपनी एक्ट से डीक्रिमिनलाइज किया गया, जैसे अभी हम लोगों ने डिस्कस भी किया गया था कि छोटी छोटी चीजों को हटा दिया गया है। The same छोटी चीज is written here, यहाँ पर लिखा है decriminalisation of Companies Act violation involving minor technical and procedural default, shortcoming in C S R reporting, inadequacy in board report filing defaults and all that, छोटी मोटी जो चीजें उसको हटा दिया गया है कंपनी एक्ट से। इसके अलावा majority of the compoundable offences sections to be shifted to internal adjudication mechanism and the power of R D for compounding enhanced, ये सब चीजें की गई हैं। देखिए ऐसा कुछ खास इंपॉर्टेंट यहाँ पर है नहीं ये सब चीजें, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। These are not important for our examination point of view. The amendment will declog the criminal court and N C L T. तो इसको क्या है कि ज्यादा से ज्यादा जो बर्डनिंग आ रखी है उसको हटा दिया जाएगा ताकि जो जरूरी केसेस है केवल वो सॉल्व किए जा सके। इसके अलावा seven compoundable offences all together dropped and five to be dealt with under alternative framework. तो खैर ये उतना ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के बारे में बात किया गया है कि improvement in ranking in starting a business and insolvency resolution have contributed to the overall improvement in India's ranking on ease of doing business. इसके लिए किया क्या क्या गया है, तो इसमें कुछ रिफॉर्म्स किए गए हैं, जैसे direct listing of securities by Indian public companies in permissible foreign jurisdiction, डायरेक्ट लिस्टिंग कर दी जाएगी। इसके अलावा अगर कोई प्राइवेट कंपनी है, प्राइवेट कंपनी अपना शेयर तो निकाल नहीं सकती है, लेकिन वो निकाल सकती है अपना डिबेंचर। तो basically N C D, these are the debentures on stock exchange not to be regarded as listed company. तो यहीं पर रहेगा लेकिन इसको लिस्टेड नहीं माना जाएगा, जैसा कि हम लोग ऑलरेडी अपने मेन कंसेप्ट में डिस्कस कर ही रखे हैं। Including the provisions of part nine A of company act, ये तो अगेन देखिए प्रोविजन है तो प्रोविजन आप छोड़ सकते हैं, कोई मतलब नहीं है यहाँ पे। बाकी power to create additional specialised branches for N C L T, ये सब चीजें तो आप जान ही रहे हैं क्या चीज की जा सकती है। बाकी देखिए PSUs के बारे में अब बात किया गया है कि PSUs को लेकर के अब बहुत सारे ऐसे स्ट्रैटेजिक एरियाज हैं जहां पर अब प्राइवेट पार्टिसिपेशन को ओपन कर दिया गया है, जैसे डिफेंस हो गया या स्पेस हो गया, अब यहां पर प्राइवेट पार्टिसिपेशन किया जा सकता है। In fact corporatisation of defence कर दिया गया है, जहां पर अब बेसिकली कॉर्पोरेट कल्चर बेसिस पे काम किया जा रहा होगा। फटाफट एक बार देख लेते हैं कि क्या कुछ है स्लाइड में। India and the world have changed in the last few decades, need a coherent policy where all sectors are open to the private sector while private sector enterprise will play an important role in defined areas. सबके लिए ओपन तो कर दिया गया है और इनफैक्ट यहाँ पर कोशिश ये की गई है कि जो भी जो भी डिसीजन मेकिंग का काम करना है वो सारा का सारा पब्लिक हैंड में रहे, मतलब गवर्नमेंट हैंड में रहे, लेकिन यहाँ पर कल्चर जो है अब हमें प्राइवेट लेकर के आना पड़ेगा। देखिए प्राइवेट या फिर पब्लिक कल्चर लेके आना ये कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। The problem lies in, यहाँ पर ये प्रॉब्लम लाई करती है कि अगर मान लीजिए आप प्राइवेट कंपनी को दे देते हैं तो प्राइवेट कंपनी के साथ हमेशा एक थ्रेट बना होता है कि वो डेटा की पायरेसी कर सकती है, डेटा की खरीद बेच कर सकती है। बहुत बड़ा इशू है ये, इंटरनेशनल मार्केट में इसकी बहुत ज्यादा डिमांड होती है, तो ये एक बहुत बड़ा इशू बन सकता है। इस वजह से हमें काफी ज्यादा इस पर मॉनिटर करने की जरूरत है, if in case अगर हम प्राइवेट कर रहे हैं तो तो हमें ये ध्यान रखने की जरूरत है। इसके अलावा कुछ और भी अनाउंसमेंट की गई है, जैसे list of strategic sector requiring presence of P S C in public interest will be notified. तो ये बताया जाएगा किस तरीके से स्ट्रैटेजिक सेक्टर में भी अब पब्लिक इंटरेस्ट बता दिया जाएगा। In fact private participation include किया जा रहा है। At least one enterprise will remain in the public sector but private sector अभी इसमें अलाउ कर दिया जाएगा। In other sector P S Cs will be privatise, बाकियों के सेक्टर में जो भी प्राइवेट PSUs है उनको प्राइवेटाइज कर दिया जाएगा। To minimise wasteful administrative cost, number of enterprise in strategic sector will ordinarily be only one to four, adequate will be. ये सब चीजें तो खैर आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर सीधे सीधे चीजें बताई गई हैं। बाकी देखिए स्टेट गवर्नमेंट ने बोला हुआ है कि देखिए हमें बहुत दिक्कत आ रही है अपने फिजिकल डेफिसिट को मेंटेन करने के लिए, इस वजह से गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट ने बोला है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को कि आप जितने भी फिजिकल डेफिसिट का जो आप बैरियर लगा के रखे हैं थ्री परसेंट का, उसको आप थोड़ा सा बढ़ाइए इस बार, क्योंकि पैंडेमिक आ रखी है, फिलहाल के लिए उसको फाइव परसेंट कर दीजिए। This is number one. Number two बोला गया है कि वेज एंड मींस एडवांसेस जो होती है उसको बढ़ाइए, जिससे कि हम लोग लोन ले सके, हम लोग पैसा अपना जमा कर सकें। तो यहाँ पर पूरे के पूरे स्लाइड में यही चीज डिस्कस की गई है। बोला गया है कि centre like the state had sharp had faced the sharp decline in revenue, similarly state government भी बहुत ज्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस झेल रहे हैं। इसके लिए गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को बहुत सारा हालांकि पैसा अलोकेट कर रखा है अपने बजट के दौरान में और बाकी अपने स्टेट डिजास्टर रिलीफ प्रोग्राम के फंड के दौरान में, तो काफी पैसा इन्वेस्ट किया गया। जैसे आप देख सकते हैं forty six thousand thirty eight crore दिया गया अप्रैल में, बारह हजार तीन सौ नब्बे करोड़ दिया गया है अप्रैल मई के बीच में, फिर उसके बाद से ग्यारह हजार बानवे करोड़ दिया गया है अगेन अप्रैल में। तो देख सकते हैं नियर अबाउट आपके अगर देखें तो अच्छा खासा अमाउंट दिया जा चुका है। बाकी कहा गया है कि अब देखिए अब क्या किया जा सकता है, आर बी आई आपका इंक्रीज कर देगा जो वेज एंड मींस एडवांसेस है, जिससे आप ज्यादा से ज्यादा पैसा अब रेज कर सकते हैं, निकाल सकते हैं थ्रू बॉन्ड्स। बाकी इसमें कुछ कुछ चीजें दी गई है। वेज एंड मींस एडवांस के लिए आप लोगों को बेसिक्स क्लियर होनी चाहिए कि these are the securities which are to be sell by the government. और इसमें क्या होती है कि शॉर्ट टर्म लोन होती है, नाइंटी डेज तक का आपका बैरियर होता है जिसके थ्रू आप कैपिटल रेज कर सकते हैं, बाकी नाइंटी डेज में इसको सेल आउट करना होता है। तो ये सब चीजें ऑलरेडी हम लोगों ने अपने Prelims Lockdown Series वाले इकोनॉमिक्स में देख रखे हैं। I hope आप लोगों को ये सारी चीजें क्लियर होंगी। बाकी देखिए सपोर्टिंग स्टेट गवर्नमेंट के बारे में बताया गया है कि किस तरीके से पैसा बताया जा रहा है कि केवल और केवल पहले देखिए थ्री परसेंट की सीलिंग रखी गई थी, यहाँ पर देखिए थ्री परसेंट की सीलिंग रखी गई थी जो कि हम लोग एफ आर बी एम एक्ट के दौरान में भी देख सकते थे। हालांकि जो होता है F R B M act को हम लोग अब दो हज़ार बाईस तक लेकर के आ रहे हैं कि हम लोग थ्री परसेंट तक उसको अचीव कर लेंगे, लेकिन खैर अभी भी बोला जा रहा है कि देखिए थ्री परसेंट अचीव कर सकते थे लेकिन तब जब पैंडेमिक नहीं आती, लेकिन अभी पैंडेमिक का केस है तो हमें इस चीज को अभी रिवाइज करने की जरूरत है। Seventy five percent there was authorised in March twenty twenty itself and time is left to the state. State have so far borrowed only forty percent, fourteen percent of the limit, छियासी परसेंट अभी अनऑथराइज्ड बचा हुआ है, अनयूटिलाइज्ड हो गया है। Nevertheless state have been asking for special increase in borrowing three percent से फाइव परसेंट, वही जैसा कि हम लोगों ने अभी डिस्कस ही किया, पैसा बढ़ाने के बारे में बात किया गया है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस चीज को डिसाइड कर दिया है कि हाँ ठीक है, लिमिट बढ़ाई जाएगी, थ्री परसेंट से फाइव परसेंट कर दिया जाएगा। इससे क्या है, स्टेट गवर्नमेंट एक्स्ट्रा रिसोर्स ले आएगी four point two eight lakh crore का, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोग अब जो है वेलफेयर स्कीम में ये पैसा जो है इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। बाकी कुछ और भी चीजें हैं, कुछ और भी स्टेट लेवल रिफॉर्म्स वगैरह किए गए हैं, वन बाय वन करके इसको फटाफट पढ़ लेते हैं कि क्या कुछ है। तो part of the borrowing will be linked to specific reforms जो कि फाइनेंस कमीशन वगैरह ने बोला हुआ है, उसके हिसाब से रहेगा। क्या कुछ है उसमें, ensure sustainability of additional debt through high future G S D P growth and lower deficit. तो इसमें कोशिश की जाएगी जो भी स्टेट का ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसकी ग्रोथ होती रहे और डेफिसिट कम होता जाए। Promote welfare of migrants and reduce leakage in food distribution, increase job creation through investment, safeguard the interest of farmer while making the power sector power sector sustainable. Discom वगैरह के लिए देखिए हम लोगों ने ऑलरेडी नाइन्टी थाउजेंड करोड़ दिया हुआ है।
And promote urban development, health and sanitation. Reform linkage will be in four areas. कौन कौन से हैं? एक तो one nation one ration card हो गया, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो गया, पावर डिस्ट्रीब्यूशन हो गया डिस्कॉम वाला, and urban local body revenue के लिए हो गया। ये सारी की सारी ऑलरेडी हम लोगों ने अपने पास्ट लेक्चर्स में डिस्कस कर रखे हैं, उनको अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर के देख सकते हैं, सारा का सारा चीज डिस्कस कर रखा गया है। बेसिकली अगर बात करें इस पूरे सेशन में जो बात की गई है वो अभी अभी हम लोग आगे देखेंगे, पूरे के पूरे केवल और केवल फिगर्स के बारे में बात किया गया है कि ट्वेंटी ट्वेंटी लाख करोड़ में आखिर में आया क्या, कितने जीरो आए, कैसे आए जीरो, वो सारे के सारे हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पर। बाकी देखिए specific scheme will be notified by department of expenditure, किस तरीके से अनकंडीशनल इंक्रीज किया जाएगा पॉइंट फाइव परसेंट का, बाकी एक परसेंट से और इंक्रीज किया जाएगा, लेकिन वो चार पार्ट में रहेगा, पॉइंट टू फाइव परसेंटेज के हिसाब से इंक्रीज किया जाएगा। Further point five percent if milestone are achieve, इस तरीके से चीजें की जाएंगी। और इस तरीके से आप देख सकते हैं कि हम लोग दो परसेंट से अपना जो फिस्कल डेफिसिट वाली जो चीज है वो बढ़ा देंगे। जैसे हमारा तीन ऑलरेडी है, पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव ये बढ़ गया एक और एक ऑलरेडी बढ़ गया, तो इस तरीके से हम लोग चीजें अपनी फाइव परसेंट फिस्कल डेफिसिट को बढ़ा रहे होंगे। और इन इन तरीके से पहले point five unconditional and then point two five, इस तरीके से हम लोग कर ले रहे होंगे। तो I hope आप लोगों को पूरी चीजें क्लियर हो गई होंगी क्या कुछ दिया हुआ है यहाँ पर। तो थोड़ा सा टिपिकल लैंग्वेज थी इकोनॉमिक्स की, लेकिन वो चीज ऑलरेडी आप समझ सकते हैं। अब अब देखिए ये पूरा का पूरा रेवेन्यू है कि किस तरीके से ये मेजर करेंगे। तो ये वो है जो पुराना मेजर लिया गया है। इसके आगे ये डे वन की है जो डे वन में सारी चीजें बात की गई थी। ये डे टू है जहां पर बात किया गया था, डे थ्री है जहां पर बात किया गया था, एंड डे फोर ये आ जाती है हमारी जो वायबिलिटी गैप फंडिंग और मनरेगा के थ्रू एलोकेशन वगैरह किया गया है। ये आ जाती है हमारी पार्ट फाइव की, और ये टोटल आ जाती है। टोटल अगर आप देखेंगे तो nearly twenty lakh ninety seven thousand fifty three rupees आ जा रहा होता है। ये बेसिकली पूरा का पूरा करोड़ में है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं करोड़ में है। जहां पर देखिए आर बी आई का भी डेटा लिया गया है, पुराना भी लिया गया है। बेसिकली अगर आप देखेंगे तो अभी फिलहाल के लिए इलेवन लाख करोड़ रुपए केवल और केवल एलोकेटेड है। पुरानी जितनी nine lakh ninety four thousand जितना भी ये है, ये पहले से ही एलोकेटेड किया जा सका है, तो ये एक तरीके से कवर नहीं किया जा सकता है। तो इस तरीके से जो ten percent of the G D P के बारे में बात कर रहे हैं, तो अलग अलग संस्थाओं ने अलग अलग तरीके से बताया है। जैसे किसी ने बोला है कि ये केवल और केवल एक परसेंट है, किसी ने बोला है कि टू पॉइंट थ्री परसेंट है, किसी ने बोला है टू पॉइंट सेवन परसेंट है। तो हमें ये देखने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, यहाँ पर एक चीज जो ध्यान में रखने वाली चीज है कि गवर्नमेंट ने इस बार आर बी आई का भी डेटा लिया है। हालांकि आर बी आई का डेटा कभी इकोनॉमी में इंक्लूड नहीं होता था, ये ऑलरेडी हम लोगों ने देख रखा था। तो ये सब चीजें हैं। तो ये थी हमारी पूरी की पूरी डिस्कशन, जहां पर हम लोगों ने अपने आत्मनिर्भर भारत के बारे में पूरा डिस्कस किया, चीजों को देखा क्या कुछ है। लेकिन अगेन यहाँ पर क्वेश्चन उठता है, क्या गवर्नमेंट ने सही तरीके से इसे इंप्लीमेंट किया है या सही तरीके से प्लान किया है? क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो यहाँ पर इमीडिएट बेसिस पे इशू को नहीं टैकल किया गया है। जैसे कई सारे यहाँ पर चीजें की जा सकती थी, जैसे जितने भी अगर जनरल स्टोर के बारे में बात करें तो बहुत सारी जनरल स्टोर्स हैं, लेकिन सारी जनरल स्टोर आपको दिखेंगी कि वो प्राइवेट है, और अगर प्राइवेट और सीधी सी बात है वो जमाखोरी कर सकते हैं, होल्डिंग कर सकते हैं, चीजों को इन्फ्लेट कर सकते हैं। What government could have done, जैसे पीडीएस शॉप्स होती हैं जो बीपीएल्स के लिए होते हैं, वैसे ही सेम गवर्नमेंट जो है वो जनरल स्टोर ओपन कर सकती है बाकी आम जनता के लिए। तो ये एक स्टेप उठा सकती थी जहां पर एम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट हो जाता, फिर उसके बाद से स्टॉकिंग को भी कंट्रोल किया जा सकता था, डिस्ट्रीब्यूशन को भी अच्छा खासा कंट्रोल किया जा सकता था। तो काफी अच्छे तरीके से ये सब चीजें की जा सकती हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट I T sector में भी अपनी PSUs ओपन कर सकती है, जैसे हर सेक्टर में रेलवेज में है, अगर देखें डिस्कॉम में है, मतलब हर एक सेक्टर में हमारी PSUs हैं, बट यहाँ पर I T sector वगैरह में नहीं होती। Only N I C is there which is a government department, National Information Commission. तो इस तरीके से जो होती है, कई सारे सेक्टर ऐसे हैं जहां पे गवर्नमेंट को ध्यान देने की जरूरत है। आपसे एक क्वेश्चन है, क्या गवर्नमेंट को इस तरीके के जनरल स्टोर खोलने चाहिए? क्या इसका प्रोज क्या है, इसके कॉन्स क्या है, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि अगर जनरल स्टोर ओपन कर दिया जाता है आम जनता के लिए, जैसे किराने की दुकान होती है बाकियों के लिए, उसके क्या प्रोज और उसके क्या कॉन्स हो सकते हैं हमारे इस इमीडिएट बेसिस पे। चलिए खैर इसी तरीके के नए वीडियोस के साथ मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.